बाबा ये कौन सा महिना चल रहा है बच्चा ये सावन का महिना चल रहा है तो भोले नात की महमा सुनाईए ना अच्छा तो सुनो एक समय की बात है एक पती पत्नी जिसकी नई नई शादी हुई थी दोनों ने बाबा धाम देवघर जाने की ठानी दोनों सुल्तान गन से अपने कामर में गंगा जल भर कर पैदल ही बाबा तरवार के ओर चल पड़े दोनों मस्ती में जूमते हुए बोल बम ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव का उदगोश करते हुए जिलेविया मोर तक वहाँ से आगे बढ़ते ही उस लड़की का पती आगे चलने में और समर्थ हो जाता है और काफी कोशिश के बाद भी जब वह चल नहीं पाता है तो उसके मन में विचार आता है शायद बाबा भोले नात मेरी परिक्षा ले रहे हैं बस फिर क्या दोनों हातों को उठा कर सम पर्पन भाव से वह बोले नात को पुकारने लगता है और कहने लगता है, ए महादेव, ए भोले बाबा ये मेरी कौन से परिक्षा आप ले रहे हो, मुझे पता है आप मेरी परिक्षा ले रहे हैं, लेकिन मैं भी रुकूंगा नहीं, मैं चलते जाऊंगा, जब तक आपके दरवार में मैं नहीं पहुंचूंगा, तो मैं वापस नहीं जाओंगा, बाबा, मैं वापस नहीं जाओंगा, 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 मैं वापस नह चाहे जीतनी पर इच्छा मेरी लेलो भोले नाथ हम तो आएंगे चाहे कुछ भी हो जाए वापस नहीं जाएंगे हम तो आएंगे हम तो आएंगे आएंगे दिवघर आएंगे हम तो आएंगे आएंगे दिवघर आएंगे अपने जनमों के सारे पाप धूल जाएंगे हम तो आएंगे अपने जनमों के सारे पाप धूल जाएंगे हम तो आएंगे हम बाबा अबु तेरा सहारा है दिन दुखियों ने तुझ को पुकारा है हम बाबा अबु तेरा ही सहारा है दिन दुखियों ने तुझ को पुकारा है नाम लेते तेरा यही हम मर जाएंगे फिर भी आएंगे चाहे कुछ भी हो जाए वापस नहीं जाएंगे हम तो आएंगे चाहे जितनी परिछा मेरी लेलो भोले ना तो हम तो आएंगे चाहे दूपो या चाहे काटे चुग बांग लेकर बोले तेरा नाम मैंने छोड़ दिया गांग चाहे दूपो या चाहे काटे चुभे बांग लेकर बोले तेरा नाम मैंने छोड़ दिया गांग चाहे जितना भी संकट आएंग मेरे शंभुनात हम तो आएंगे चाहे जितनी परिछा मेरी लेलो भोले नात हम तो आएंगे चाहे कुछ भी हो जाएंगे वापस नहीं जाएंगे देवघर आएंगे इस प्रकार भोले नात को कुकारते पुकारते उसकी पीडा कम हो जाती है और वह भोला भगत अपनी पतनी के साथ बाबा धाम देवघर पहुँझाता है और बाबा को दोनों पति पतनी मा गंगा का जल अरपन करता है बोलिये बाबा वैद्द नात की जै बोलिये बाबा भूत नात की जै